अच्छुतं केशवं रामनारायणं क्रिश्न दामोदरं वासुदेवं हरिम श्रीधरं माधवं गोपिकावल लभं जाने की नायकं रामचंद्रं भजे कार्थिक मास की कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है भगवान श्रीक्रिष्न और श्रीमती राधारानी की क्रिपा से आपकी हर प्रगार की काम ना पोड़ हो 16 नमबर 2023 आज है गुरुवार का दिन और आज आप सुनने वाले हैं कार्थिक मास महत्म का 20 वाध्याई तो कार्थिक मास की अधिष्ठात्री देवी श्रीमती राधारानी का ध्यान करके राधा नाम का उच्चारन करके इस पावन और परम कल्यानकारी गथा का श्रमट करत से और प्रेत योनी से मुक्त दिलाई और जब भगवान विश्णू के दूत कलहा को लेने आए तब उस ब्रामभन धर्मदत्त ने उन देवगणों से प्रश्ण किया कि सब मनुष्य भगवान विश्णू की प्रसन्यता के लिए विधिवत यग्य दान व्रत तीर्थ तथ तब करते हैं किमतु ऐसा कोई सरल उपाय बताओ जिसके करने से इन सब का फल प्राप्त हो तब गणों ने कहा हेद विजिस्रेष्ट आपका प्रश्ण बड़ा स्रेष्ट है हम आपको भगवान विश्णू को प्रसन्य करने का उपाय बताते हैं हम इतिहास सहित प्राचिन सुनाते हैं सावधानी से सुनिए प्राचीन काल में कांची पूरी में चोल नामक चक्रवर्ती राजा राजी करता था उसी के नाम से उसके देश का नाम भी चोल देशी प्रसिद्ध था राजा चोल के राजी में कोई भी प्राणी दरिद्री दुखी पापी और रोगी न उस समय शेश सहय पर योग निद्रवस सो रहे थे राजा ने उनकी मनियों मोतियों और स्वरण के दिव्य फलो फूलो द्वारा पूजा की वह सास्टांग प्रणाम करके भगवान के चर्णों के पास ही बैठ गया थोड़ी देर के बाद राजा ने अपनी नगरी काची पू पूजन किया विष्णुदास के चढ़ाई हुए तुलसी दलों से राजा के चढ़ाई हुए मणी मोति और स्वरण के फूल धक गए राजा यह देखकर क्रोध में भरकर बोला धोंगी मुर्ख तुने मेरी चढ़ाई हुई मणियों मोतियों और सोने के फूलों को तुलसी कर कहने लगा हे राजन तुम भक्ति करना नहीं जानते तुमको अपने धन का घमंड है बताओ कि आज से पहले तुमने भगवान के कितने व्रत किये हैं देवगण ने कहा ब्रामभण के ऐसे वचन सुनकर राजा ने घमंड से हसकर कहा हे विप्र भगवान की भक्ति के अभ दिल ही बनवाया है तुम भला इस प्रकार की भक्ति का जैसी कि तुम कर रहे हो क्या गर्व कर सकते हो यहां जितने भी ब्रामभण बैठे हैं मेरी बात को ध्यान पुर्वक सुने और देखें कि भगवान विश्नु के दर्सन मुझे होते हैं या कि तुझे इसके बाद दो एक रिशी महर्शियों को बुलाया और उनको बहुत सा अनाच और धन आदी दक्षना दी उधर विश्नु दास भी अपने मंदिर में ही रहकर भगवान की प्रसनता के लिए व्रत करने लगा रामभण ने माग तथा कार्तिक मास के व्रत किये तुलसी के वन का पूजन किया वह भगवान को प्रसन्य करने के लिए गीत गाता रहा और नित्य करता रहा नित्य प्रती व्रत करता था भूमी पर सोता हर समय भगवान को प्रसन्य करने के लिए एका दशी के व्रत भी किये और उन व्रतों के नियम का पालन भी किया और उध्यापन भी किया और इस प्रक काल की आराधना हो सके और ग्रत भंगना हो इसलिए उसने दोबारा भोजन तयार नहीं किया श्री नारत जी ने कहा हे राजन इस तरह लगातार साथ दिनों तक कोई दूसरा उसका भोजन चुराता तब वह हैरान होकर सोचने लगा कि यह तो बड़ी विचित्र घटना है कि नजाने कौन हर रोज मेरे भोजन को चुरा कर ले जाता है फिर भी इस देवस्थान को छोड़न नहीं चाहिए अगर मैं भोजन बनाकर तुरंत ही खा लेता हूं तो देर हो जाएगी और पूजा आज मैं भली भाती भोजन की रक्षा करूंगा और देखूंगा कि हर रोज इसे कौन चुरा कर ले जाता है ऐसा सोचकर विश्णुदास भोजन तयार करके भोजन के पास ही चिपकर बैठ गया उसने थोड़ी देर के बाद देखा कि वहां पर एक चांडाल आया जिसका शर कर वह स्रेश्ट ब्राम्हण आगे को बढ़ा विश्णुदास को अपनी और आता देखकर वह चांडाल तेजी से दोड़ने लगा वह ब्राम्हण से डर गया लेकिन दुरबलता के कारण दोड़ नहीं सकता था इसलिए वह भूमी पर गिरपड़ा और मुर्शित हो गया च उसके सम्मुक, शंक, चक्र, गदा, पद्म, पितांबर धारी, चतुर्भुजी रूप, अलसी के फूलों के समान कांती वाले वक्ष में कौस्त भुमाला से शुशोभित, साक्षात श्री भगवान विश्णु खड़े हैं भगवान का दर्शन करके सात्विक भाव से यु उतावला हुआ, त्यों ही वहां संपुरण देव, गंधर्व और अपसराएं आ गई, विश्णु भगवान ने अपना स्वरूप ब्रामभण को प्रकट करके उसका आलिंगन किया और दिव्य विमान में बैठा कर उसे बैकुंठ ले गए, दिव्य विमान में ब्रामभण को विश्णु के साथ जाते हुए, चोल राजा ने भी उसे देखा, उसने अपने आचार्य मुदगल को कहा कि मैंने जो यग्यादी किये हैं, वे सब व्यर्थ हुए, जितनी भी दान दक्षिना मैंने ब्रामभणों को दी, वह भी असफल हुई, विश्णु भगवान के द अपने भांजे को राजगदी का अधिकारी बना दिया, और आप भगवान विश्णु की भक्ति करने लगा, बहुत काल तक भक्ति करने के बाद भी विश्णु भगवान के जब दर्सन नहीं हुए, तो वा अगनी कुंड में कूद पड़ा, अगनी में प्रकट होकर विश विश्णु जी ने अपने समान रूप वाले ब्रामण को पुन्यसील और राजा चोल को सुशील नाम देकर दोनों को अपना द्वारपाल बना लिया, प्रेम से भोलिए, स्री लक्ष्मी नारायन की जए, ओम ख्लीम कृष्णाय नमा, कार्तिक मास महात्म का बीस्वा अध् पन के भंडार भर जाते हैं, इस कहानी के बारे में एक पौराणिक कथा है, कि इस कहानी को माता सीता कहा करती थी, और स्री राम भगवान इसे सुना करते थे, पर एक दिन स्री राम भगवान को किसी काम के लिए बाहर जाना पड़ गया, तो सीता माता कहने लगी, कि भगव जो भी औरतें पानी भरने आएंगी उन्हें अपनी कहानी सुना देना सीता माता ने ऐसा ही किया और कुए की पाल पर जाकर बैट गई उसी समय एक इस्त्री उस कुए पर पानी भरने आई उसने रेशम की जरी की साड़ी पहन रखी थी और सोने का घड़ा ले रखा था सीता म माता ने उसे देख कर कहा कि बहन मेरा बारह वर्ष का नितनेम सुन लो पर वो इस्त्री बोली कि मैं तुम्हारा नितनेम सुनूंगी तो मुझे घर जाने में बहुत देर हो जाएगी और मेरी सास मुझसे लड़ेगी उसने कहानी नहीं सुनी और चली गई उसकी रेशम की जरी की साड़ी फट गई और सोने का घड़ा मिट्टी के घड़े में बतल गया सास ने जब देखा तो पूछा कि ये किसका दोस अपने सिरपर लेकर आ गई है बहु ने कहा कि कुवे पर एक औरत बैठी थी उसने अपनी कहानी सुनने के लिए कहा लेकिन मैंने सुनी नहीं जिसका फल ये मिला अब बहु की बाते सुनकर अगले दिन सास वही साड़ी और घड़ा लेकर कुवे कि पाल पर गई सास को वही सीता माता बैठी मिली और सीता माता ने कहा कि बहन मेरी कहानी सुन लीजिए शास बोली कि एक बार छोड मैं तो चार बार कहानी सुन लूगी तब सीता माता ने उसे अपनी कहानी सुनाई। कहानी कुछ इस प्रकार से है। करेंगे श्री राम जैराम जैजैराम। सास बोली कि बहन कहानी तो बहुत अच्छी लगे। कहानी सुनकर सास अपने घर चली गई और उसकी साड़ी फिर से रेशम जरी की बन गई। मिट्टी का घड़ा फिर से सोने के घड़े में बदल गया। अब बहु कहने लगी कि सब कैसे किया तब सासु मा बोली कि तू दोश लगा कर आई थी और मैं अब दोश उतार करा रही हूं बहु पूछा कि सासुमा वो कुए वाले इस्त्री कौन थी सासुमा बोली कि वे सीता माता थी वे पुराने से नया कर देती हैं खाली घर में भंडार भर देती हैं लक्षमी जी का वास घर में कर देती हैं और आदमी की जो भी इच्छा हो उसे पूरा कर देती हैं बहु बोली कि ऐस किसी कहानी मुझे भी सुना दो सास बोली कि ठीक है तुम भी सुनो और सास ने कहानी कहना शुरू किया राम आए लक्षमण आए देश के पुजारी आए नितनेम का नेम लाए आओ राम बैठो राम तपी रसोई जीयो राम माखन मिश्री खाओ राम दूद बतासा पीयो राम सूत के पलका मोठो राम शाल दूशाला पोठो राम शाल दूशाला ओडो राम जब बोलू जब राम ही राम राम सवारे सब के काम खाले घर भंडार भरेंगे सब का बेड़ा पार करेंगे श्री राम जै राम जै जै राम कहानी सुनकर बहु बोली कहानी तो बहुत एक दिन उनके यहां एक पडोस की औरत आई और बोली कि बेहन जरासी आश देना तब सास बहु बोली कि आश तो हमने अभी तक जलाई ही नहीं पडोसन ने कहा कि तुम सुबह चार बजे से उठकर क्या कर रही हो फिर फिर उन्होंने कहा कि सुबह उठकर हम पूजा करते हैं फिर सीता माता की नितनेम की कहानी कहते हैं पडोसन ने उनकी बात सुनकर फिर कहा कि सीता माता की नितनेम की कहानी कहने से तुम्हें क्या मिला वे बोली कि इनकी कहानी से घर में भंडार भर जाते हैं सारे काम सिद्ध हो जाते हैं, मन की इच्छा भी पूरी होती है। पडोसन बोली कि बहन ऐसी कहानी तो मुझे भी सुना दो फिर। वो बोली कि ठीक है, तुम भी ये कहानी सुन लो। जब बोलू जब राम ही राम, राम समारे सब के काम, खाली घर भंडार भरेंगे, सब का बेडा पार करेंगे, श्री राम जै राम जै जै राम। पूरी होने लगी। हे सीता माता, जैसे आपने उनके भंडार भरे, वैसे ही आप हमारे भी भंडार भरना। कहानी सुनने वाले के, कहने वाले के, और हुंकारा भरने वाले सब के भंडारे भर देना। उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमांचल प्रदेश और हरियाणा के कुछ छेत्रों में, आज भी ये कथा सीता जैनती पर सुनाई जाती है। नितनेम की ये कथा मैंने अपनी दादी से सुनी थी। और दादी ये कहानी हर रोज जब पूजा करती थी, तो पूजा करते से मैं कहा करती थी। और दादी से सुनकर सब बच्चों को ये कहानी जबानी ही याद हो गई थी। आप लोग भी कमेंट बोक्स में जरूर ओम्, विश्वं विश्वोर वचतकारो भूतभव्य भवत्रभु भूतकृतग्यबृत भूतवडटवाः ण्जभृतभृतव वाहना पूतात्मा पर्मात्माच मुगतानाम प्रमागती अव्ययः पुर्सा साक्षी शेट्राग्यो अक्षर एवचा योगो योग विदाम प्रधान पुरुषेश्वर, नारसिंगव पूश्रीमान केशव पुरुषोत्तम, सर्वः शर्व शिवस्थाणुर भूतादिर निधर्व्यय, संभवो भावनो भर्ता प्रभव प्रभुरिश्वर, स्वयंभू शंभू रादित्य, पुस्कराक्षो महास्वन, अनादि निधनोधाता, विधाताधातो रुत्तम, अप्रमेयो, रिशीकेश, पद्मनाभो, अमरप्रभू, विश्वकर्मा, मनुस्त्वस्थास्थास्था विरोध्रुव, अग्राह्या, शाष्वताक्रिष्णो, लोहिताक्ष, अप्रतर्दन, प्रभूतस्त्रिककुप्धाम, पवित्रम्मंगलंपरम, इशानह प्राण दह प्राणू, जेश्ठा-श्रेष्ठ प्रजापती, हिरन्यगर्भो, भूगर्भो, माधवो, मदुसूदन, इश्वरो विक्रमीधन्वी, मेधावी विक्रमहक्रम, अनुत्तमो दुराधर्ष, अक्रितअग्य, अक्रितिरात् वसुर्वसुमना, सत्य, समात्मा, सम्मितासम, अमोग, पुंडरी, काक्षो, व्रिशकरमा, अवरिशाकृति, रुद्रो बहुशिराब, अब्रुर, विश्वयोनी, सुचिश्रवा, अम्रितअग्य, शाष्वतस्थानूर, वरारोहो, महात्रपा, सर्वगह, सर्व, जगदातिच अनको विज्यो जेता विश्वयो निह पुनर्वसु उपेंद्रो वामन प्रांशुरु मोखा सुचुरुर्जिता अतिंद्रह संग्रह सर्गो धृतात्मा अनिय मोयमा वेद्यो वेद्य सदायोगी वीरहा माधवो मदू अतिंद्रियो महामायो महुत्साहो महा पति मरीचिर दमनो हंसा सुपरनो भुजुगोत्तमा हिरन्यनाभ सुतपा पद्मनाभ प्रजापती अम्रित्यु सर्व दिक्सिंह संधाता संधिमानस्तिर अजो दूर मर्षड शाष्ता विश्रुतात्मा असुरारिहा गुरुडगुर्त मोधामा सत्य सत्य पराक्रमा निमि सिध्धार्थ सिध्ध संकल्प सिध्ध सिध्ध सिध्धी साधन वर्धनो वर्ध मानस्च विविक्त हच्रुति सागर सुभु जो दूर्धरो वाग्मी महेंद्रो वसुदो वसु नैकरू बोब्रिहद रूप शिपिविष्ट प्रकाशना ओजस्ते जो दुधिधर प्रकाशात्मा प्रतापना रिधस पस्टाक्षरो मंत्रस चंद्रान्शुर भाश कर दूति ही अम्रितान शुद्भवो और शिपिविष्ट प्रकाशना ओषदम जगता सेतु सत्यधर्म पराक्रमा भूत्भव्य भवन्नात पवन पावनो नला काम हा काम कृतकांत काम हा काम प्रदप्रभू युगादि कृत्यु गावर्तो नेकमायो महाशना अद्रिश्य अव्यक्तरू पस्च सहस्त्रजित इस्टो अविशिष्ट सिष्टेष्ट सिखंडी नहुसोवरिष प्रोधा petitकरत आविश्व भाहुर महीधरा अश्चोत प्रतित प्राण प्राणदौ वासोवानुजा अपामनि दिर्धेश्टानम प्रमत्त प्रतिष्टित सकंद सकंद धरोधूर्यो वरधो वायुवाह वासुदेवो ब्रिहत्भानु रादिदेवा पुरंदर अशोकस्तार अनस्तार शूरा सोरिर्जनेश्वर अनुकूलह शतावर्त पद्मी पद्मनी भेक्षण पद्मनाभो अर्विन्दाक्ष पद्मगर्भ शरीर भित महर्धिरित्धो व्रित्धात्मा महाक्षो अतुलह शर भोभीमो समयक्जो हविरहरी सर्वलक्षन लक्षन्यो लक्ष्मिवान समितिन जया विक्षरो रोहितो मार्गो हेतूर्दामो दरस महिधरो महाभागो वेगवान मिताशन उद्भवाचो भणो देवा श्रीगर्भ परमेश्वर करणम कारणम करता विकरता गहन व्यवसायो व्यवस्थान संस्थान स्थान दोध्रुव परर्थी परमस्पस्तुष्ट पुष्ट असुभेख्षन रामो विरामो विर्जो मार्गो नेयो नेयो नेया वीर शक्तिमतांज्रेष्टो धर्मो धर्मविदुत्तम व्यकुंठ पुर्ष प्राण प्राणदः प्रणवाप्रितु हिरन्यगर्भ शत्रुग्णो व्याप्तो वायुरुधोक्षज रितु सुदर्शन काला परमेश्ठी परिग्रह उग्रह सम्वत्सरोदक्षो विश्रामो विश्वदक्षण विस्तारस्थावरस्थानु प्रमाणंवी जमव्ययं आर्थो अनर्थो महा सुघोसा सुखडा सुhrटा मनोहरो जित्क्रोधो वीरबाहु रिविधारणा स्वापनास्व वक blossoms्यापी नैकात्मानेक कर्मकृत बत्सरोवश्लोवससी रत्नगर्भो धनेश्वरह धर्मगुप्धर्मकृत्धर्मी सदसक्षरमक्षरम अविज्याताश फत्रांसूर्व गवस्तिनेमिही सत्वस्थ सिंहो भूत महिश्वर आदि देवो महादेवो देवेशो देव भृत गुरु उत्तरोगो पतिरगोप्ता ज्यान गम्या पुरातना शरीर भूत भृत भृत भूक्ता कपिंद्रो भूरी दक्षिना सुमभो अमृत पहजोमा पुरुजित आनंदो नंदो नंद स्यत्यधरमा अत्रिविक्रमा महर्शी कपिलाचार्य कृत अग्यो में दिनीपति त्रिपदस्त्रि दशाध्यक्षो महाश्रिंग अक्रितांत्रक्रित महावराहु गोविंद सुखेळ कनकांग दी गुयो गभीरो गहनो गुप्तस चक्रगदाधर व सुधन्वा खंड पर्शूर दारुणो द्रविडा प्रद दिविस्तिरिक्सरव द्रिग्व्यासो वाचस्पतिर योनि जह त्रिसामा साम गहसामा निर्वानम भेश जम्भिसक सन्यास्क्रिच्छमा शांतो निष्ठा शांति ही परायनम शुभांग शांति दस्रष्टा क श्री निधी श्री विभावन श्रीधर श्रीकर श्रेया श्रीमान लोक त्रयाश्रेया स्वक्षा स्वंग शतानंदो नंदिर्जो तिर्गनेश्वर विजितात्मा विधेयात्मा सत्किर्ते श्चिन्न संसया उधिरण स्तर्व तक्षा शुर निषा शाश्वतास्थिर भ कामदेव, कामपाल, कामी, कांत, कृतागम, अनिर्देश्यव, पुर्विष्णूर, वीरो, अनन्तो, धनंजे, ब्रह्म्हन्यो, ब्रह्म्ह, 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 विवर्धन, ब्रह्म्ह, विद्ब्राम्हणे, ब्रह्म्ही, ब्रह्म्ह, अग्यो, ब्राम्हन, प्रिय, मह आक्रमू, महाकर्मा, महातेजा, महुरग, महाकरतरु, महायज्वा, महायक्जो, महाहवी, स्तव्यस्तव, प्रियस्तोत्रम, स्तुतिश्तोतारण, पुर्ण, पुरैता, पुन्य, पुन्यकिरतिरिनामया, मनुजव, स्तिर्थकरू, वसुरेता, वसुप्रद, वसुप्रदो, महा मूर्दिर दिप्त मूर्थिर मूर्थिमान अने कमूर्थिर अव्यक्त शत्मूर्थि शताना एको नएक सवक किम यत्तत पद मनुत्ततमाम लोकबंधुर लोक नाथो माधोवो भगत नगत्सलः सुवर्णवर्णो हे मांगो वरांगश चंदनांगदी वी रहा विश्मह शुन्यो घृताशीर चलस चलह अमानी मान दो मान्यो लोकस्वामी त्रिलो कद्रिक सुमेधा मेधजो धन्या सत्यमेधा धराधर तेजो व्रिश द्वितिधर शर्वसस्त्र भृतामबर प्रग्रहो चत्रुबाहुस चत्रुव्युःस चत्रुगती चत्रात्मा चत्रुभावस चत्रवेद विदेक पात समावर्तो अनिवर्टात्मा दूर जयो दुरतीक्रमा दूरलभो दुर्गमो दुर्गो दुरावासो दुरारिहा शुभांगो लोक सारंग शुतंतु श्तंतु वर् कुमुदह कुंदर कुंदह पर्जन्यह पावनोनिल, अमृटाशो अमृतवपु, सर्वग्या सर्वतो मुख, सुलभा सुवरत सिध्ध शत्रूजी छत्रूतापन, न्यग्रोधो दूमबरो अस्वस्त स्चानुरांधर निशूदन, सहस्तरार्चीही सप्त जीव, सप्तेध आपना में अखल विहाय सग तेर्जोती सुरुचिर हुदभुग भिभू, रविर भिलोचना हसुरया, सविता रविलोचना, अनन्तो हुदभुग भोगता सुखदो नेक जोघ्रजा, अनिर विन्न सदामर्षी, लोकाधेस्फा अनमत भुता, शनात सनातंतंतमा कपिला कपिरप्यया, स्वस् प्रणाशन, वीरहारक्षण संतो जीवन पर्यवस्तित, अनंत्रूपो अनंत्तस्रिट जित्मन्यूर भयापह, चत्रश्टो गभिरात्मा विदिचो व्यादिशो दिश, अनाधिर भूर्भु ओलक्ष्मी, स्वीरो रुचिरांगद, जन नो जन जन मादिर भीमो भीम पराक आधार नीले योधाता, पुस्पहास, प्रजागर, उर्ध्वग सत्पथाचार, प्राणदह प्रणवापण, प्रमानम प्राण नीलिया, प्राण भृत, प्राण जीवन, तत्वम तत्व विदेकात्मा, जन्मे मृत्यू जरातिग, भूर्गु अस्वस्तरूस्तार, सव धन्वाग, दाधर, रथांग, पाली, रक्षोब्य, सर्व प्रहरनाविध, सर्व प्रहरनाविध, ओम नमहिती। और अब आप सुनेंगे श्री तुलसी चाली सा। विष्णु प्रिया जय जयति भवानी, तिहूं लोक की हो सुख खानी, भगवत पूजा करे जो कोई, बिना तुम्हारे सफल न होई, जिन घर तव नहीं हो या निवासा, उस घर कर ही विष्णु नहीं बासा, करे सदा जो तव नित सुमिरन, तही के काज हो या सब पूरन पर आवे, तुम बिन नहीं सफलता पावे, चायो तब प्रताप जग भारी, ध्यावत तुमैं सकल चित धारी, तुम्ही मात यंत्रन तंत्रन में, सकल काज सिद्धी हो विछण में, ओश धिरूप आप हो माता, सब जग में तव यश विख्याता, देवरिशीमुनी और तप धारी, करत सदातव जय जय कारी, वेद पुरानन तव यश गाया, महिमा अगम पार नहीं पाया, नमो नमो जय जय सुख कारनी, नमो नमो जय दुखनी वारनी, नमो नमो सुख संपति देनी, नमो नमो अग काटन चेनी, नमो नमो भक्तन दुख हरनी, नमो नमो दुष्टन मद चेनी, नमो नमो भव पार उतारनी, नमो नमो पर लोक सुधारनी, नमो नमो निज भक्त उबारनी नमो नमो जन काज सवारनी नमो नमो जय कुमति नशावनी नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याऊं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाऊं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल ममकाया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा तासम जग में और नहीं दूजा प्रतमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर शनान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चालीसा की अस्तुति करे मात तुलसा की यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चालीसा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चालीसा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आर्थी तुलसी महरानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप कीनो शालिग राम की बनी पतरानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले श्रीपती कमले चरण लपटानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धूपदीपने वेद्य आरती पुष्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो चपन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो हरी की पतरानी नमो नमो दोस्तों कार्तिक मास की देव उठनी एकादेशी के दिन तुलसी विवाह किया जाता है शाली ग्राम के साथ तो तुलसी और शाली ग्राम का विवाह आपको कब करना है देव उठनी एकादेशी कब है और तुलसी विवाह से संबन्तित जो भी आपके प्रेश्ट है इस विशे पर वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है तो आप लोग जरूर देख लीजे और अगर आप छट करते हैं तो छट पूजा की वीडियो भी चैनल पर अपलोड हो चुकी है आप लोग जरूर देख लीजे आज की कथा आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए अच्छी लगी हो वीडियो तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो क अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अप्लोड होंगी उनकी नोट सब्सक्राइब करें तब तक के लिए जैश्री राधे